पहली खबर अजय देवगन की फिल्म drishyam 2 से है, जो कि 200 करोड़ क्लब में पहुंच चुकी है। यह फिल्म अब तक कुल 210 करोड़ रुपए कमा चुकी है। डायरेक्टर luv ranjan ने एक नई फिल्म अनाउंस किया है, जिसका नाम tjmm है, जिसमें ranveer kapoor और shradha kapoor लीड रोल में होंगे। akshay kumar अपनी अगली फिल्म selfie के लिए एक गाना शूट कर रहे हैं। ये फिल्म 24 फरवरी 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। इस फिल्म में अक्षय के साथ imran hasmi भी नजर आएंगे। sidharth malhotra की अगली फिल्म mission majnu का पोस्टर रिलीज हुआ है। ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर 20 जनवरी को रिलीज होगी। इस फिल्म में सिद्धार्थ के साथ rashmika mandana भी दिखेंगी। आज की सबसे बड़ी खबर फिल्म rrr से है। इस फिल्म को ग्लोबल ग्लोब अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है, साथ ही बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए भी ग्लोबल ग्लोब अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है।